जैंद मेरे प्यारा दोस्तों आज हम बात करते हैं एक एसी खुसकबरी के बारे में जिसका राजस्तान की युवा को पिछले कई सालों से इंतजार था क्योंकि 2016 में पिछली ग्राम विकास अधिकारी की जो भरती आई थी उसके बाद में अभी तक कोई भरती नहीं आई थी और इस पर जो हैं कई बार खबरें आ चुकी हैं तो अब जो हैं इसका ओपिसियल नोटिपिकेशन आ चुका हैं दोस्तों और इसके विशे में हम आज संपूर्ण जानकारी लेंगे ये एक बहुत बड़ी बरती आई ये दोस्तों तो आज हम देखेंगे कि इसमें जो हैं ग्राम विकास अधिकारी की जी ये बरती हैं इसम भरती में ये भी फीस कितनी होगी और इसमें जो सेक्सनी क्योगिता है उन सभी के बारे में हाज हम दोस्तों शुरू करते हैं बात को और इससे पहले आपके बारे में ये जो सारे जो पॉइंट हैं इनके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे दोस्तों आपको आने 3800 चान में पदो पर यह जो भरती होगी बहुत ही बड़ी बरती है दोस्तों 3800 चान में पदो पर राजस्तान सरकार के दौरे इस बगती का official notification जो है वो जारी कर दिया गया है और इसमें जो आवेदन की तीती है वो जो है आज 10 सितंबर 2021 के बाद में आप इसकी official official website पर जाकर आप इसमें जो है online आवेदन कर सकते हैं इसके साथ ही इसकी जो अंतिम थिती है वो रहेगी 9 October के बाद में आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं दोस्तों तो जल्दी कीजिएगा last date का इंतजार मत कीजिएगे क्योंकि last के समय में जो server है वो बीजी हो जाता है site इतनी अच्छी चल नहीं पाती है जिसके कारण कई सारी दिकतों का सामना करना पड़ सकता है तो अभी जाकर आप अपना जो form है वो भर सकते हैं 10 September के बाद में तो जल्दी से form भर लीजिएगा उसके बाद में जो है आप अपनी तयारी में जुट जाईएगा यह राजस्तान की एक बहुत बड़ी भरती है जो की पिछे 2016 मेहिती उसके बाद में अब आई है इसके विशे में पिछे कई बार इसमें कुछ पदों के लिए notification आया था लेकिन अभी जो है फोरम भरने के बारे में notification official रूप से जारी कर दिया गया है और इसकी जो परिक्षा है वो अधिनेस बोर्ट के द्वारा ली जाएगी और अब हम बात करें कि परिक्षा जो है इसकी वो कब तक हो सकती है तो इसकी परिक्षा जो है दिसंबर में संभावित रूप से लेने की लिए official notification जो आया है उसमें date दी हुई थी दिसंबर में संभावित रूप से इसकी परिक्षा जो है करवाई जा सकती है तो इसकी हम फीस की बात करते हैं कि form जब आप भरोगे तो इसकी कितनी फीस लगेगी तो फीस जो है OBC और General Category के लिए फीस रहेगी 4500 रुपे और SC और ST के जो वरगे SC और ST वरगे जो हमारे candidates होंगे उनके लिए और विशेश योगेता के जो भी जो होंगे उनके लिए 2500 रुपे की फीस दोस्तों रहेगी तो हम बात करते हैं अब इसमें सेक्सिनिक योगेता की कि क्या-क्या इसमें qualification चाहिएगी तो आपको सनातक होना जरूरी है और RSC IT का एक certificate यानि की RKCL किया हुआ होना चाहिए अब जो दोस्त हमारे final year में अभी चल रहे है या फिर जिनकी अभी final चल रही है BA की तो वो graduation में जो final year में है वो इसका firm भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं तो दोस्तों वो form भर सकते हैं क्योंकि यह जो बरती की प्रक्रिया है वो लंबी चलेगी तो इसके बाद में जब जो इसका result आएगा उसके बाद में जब आपका documentary verification किया जाएगा तब तक आपकी जो है graduation complete हो जाएगी दोस्तों तो बिना किसी संकोच की आप appearing लगा कर इसका जो form है वो भर सकते हैं अब बात करते हैं कि इसमें जो आयू की जो हैं वो क्या criteria रखा गया है तो आयू आपके लिए नियूनतम आयू जो है 18 वर्स होने चाहिए और अधिक्तम आयू 40 वर्स रखे गई हैं उसमें भी आयू के लिए 5-5 वर्स की छूट जो हैं सभी वर्गों के लिए दी गई हैं और साथ ही जो ये जो बर्ति जो थी वो 2016 में आय थी इसके बाद में अब आयें इसके लिए जो हैं सभी वर्गों के लिए 3-3 वर्स की अतिरिक्त छूट दी गई हैं यानि कि 5 वर्स हो गई और 3 वर्स अलग से छूट देने के साथ में अब जो हैं 8 वर्स की इसमें छूट प्री का जो paper होगा उसमें 15 गुना candidates को सामिल किया जाएगा और उसके बाद में इस प्री के exam के आपके जो marks हैं वो उसमें count नहीं किया जाएगे दोस्तों आपको प्री में केवल passing marks ही लाने हैं ऐसा नहीं है कि आपका अगर कटोप के पास अगर आ रहे हो तो उसके आपके plus हो होंगे या फिर आप merit जो है टोप में आ रहे हो फिर भी आपके count जो number है वो count नहीं होंगे दोस्तों सारे जो number यह फिर आपको pass करना है और उसके बाद में जो है मेंस का एक्जाम होगा उसी के आधार पर आपको जो है जो है जोनिंग दी जाएगी दोस्तों तो यह दो चरणों में होगी पहला paper जो है वो संभावित रूप से जो है आपका December में लिया जाएगा official notification के अनुसार और दूसरा जो आपका man's का paper है वो February 2022 के आज पास लिया जाएगा तो यह होगी इसकी भरती की परकरिया के बारे में और आगे के हम देखते हैं कि यह जो इसका syllabus है syllabus के बारे में दोस्तों अभी तक जो official website के पर कोई भी update नहीं दिया गया है syllabus के बारे में दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें syllabus में ज़्यादा कुछ बद्लाव नहीं होने वाला है क्योंकि राजस्तान की भरती हैं तो इसमें राजस्तान जी के तो सीधा सा पूछे जाएगा इंडिया जी के और मैट्स और रिजनिंग रहने वाला है अब आप syllabus का इंतजार मत कीजिए दोस्तों जब भी आपको syllabus के बारे में official website पर कुछ भी अगर जानकारी होगी तो उसके बारे में हम आपको वीडियो के बादे हम से जानकारी दे देंगे तो अब आप अपनी तयारी में जुट जाएए दोस्तों एक बहुत बड़ी भरती जो है राजस्तान सरकार के द्वारा बड़ी खुसकबरी युवाउं के लिए दी गई है तो इसमें आप अपनी तयारी को जारी कर सकते हैं अब आप राजस्तान जिक्यक की क्लासेज के साथ में सुरुआत कर सकते हैं दोस्तों आप अगर राजस्तान हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं या फिर पॉलिट्टी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल पर आपके लिए हिस्ट्री और पॉलिट्टी की क्लासेज अवेलेबर हैं और जल्द ही जियोग्राफिक की क्लासेज भी सुरू होंगी दोस्तो तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें और अगर आपकी कोई भी इस विशे में अगर कोई भी आपका परसन है तो आप कमेंट बॉक्स में उस परसन के बारे में पूछ सकते हैं दोस्तों और सलेबस का जब भी आपको आएगा तो उसके इस वीडियो में इतना ही और next वीडियो जब syllabus के बारे में आएगा तो हम उसके बारे में जानकारी दे देंगे दोस्तों तो धन्यवाद दोस्तों